जान्जगीर चांपा जिले के जनपत पंचाए जेजेपुर शेत्र के ग्राम परसदा के सिक्षक रवी शंकर कशप लक्षमी प्रसाद निशाद अर्जिन खुटे समेलाल सहित अन्य कारेरत सिक्षक के द्वारा कखशा चटी से आठवी तक के चातर चात्राओं को घर से बुला कर पढ़ाई करा रहे हैं गाउं के सकुल परा सतनामी महले में जाकर बरामदے में इसकुली बच्चों को पढ़ाई कर वाई जा रही है ग्राम के पाराटोला महले में प्रति दिन 20-25 बच्चों को अलग-अलग बैठा कर पढ़ाई कराते हैं जिसमें गाओं के अलग-अलग महले में चबूतरे और बरामदे में पढ़ाते हैं ग्रामिन भी रूची लेकर अपने बच्चों को पढ़ाई तोहर द्वार पारा टोला महला शिक्षा में पढ़ाने के लिए भेज रहे हैं पढ़ाई के साथ साथ इसकोली बच्चों को कोरोना वारेस संक्रमन प्रेलने के संबंद में और बचाओं के बारे में जानकारी साउधानी बरतने के लिए दी जा रही है कारण बदिकांस बच्चे आन नहीं टास्म नहीं जूट पाते थे जिसके कारण हम लोग यहां प्रहाई तुहर द्वार के तहरत परषदा के हरजन महले में यह जो पंडाव का नाम मंगल मंगल होन ग्राम पंचायत परषदा के पास तो पढ़ाने आते हैं और सारे अध्यापन करा रहे हैं जिससे बच्चों को बच्चे जो है लभानित हो रहे हैं मैं परषदा से हूं और में स्कूल के नाम सास्की पुर्म अधिमिस्ताला परषदा है और मैं कच्छाठी में रहता हूं यहां बदर क्रोणवास के कारण इसकोल नहीं खुल रहा है तो इस सर रवी संकर कश्याब हमें इस चबूत्र में पढ़ा रहे हैं और सर मास्वले मास्वान कराते हैं सोसल लिस्टेंसिंग के साथ हमें पढ़ाते हैं अब भाड़ाज है मैं कच्छाठी में पढ़ती हूं मेरे स्कूल का नाम है सास्कीय पूरो माध्यमी के साला पर सदा और मेरे साथ का नाम है रवी संकर कश्याब और कॉर्णवारिस के कारण हमारे स्कूल नहीं पूट आए इसलिए हम इस ते बुद्रे में पढ़ते हैं औ और मेरे स्कूल के नाम सास्कीय पूरो माध्यमी साला पर सदा और हम यहां चबुद्रा में पढ़ने आते हैं और कमया कच्छाठी में पढ़ती हूं और हमारे गुरुजी का नाम रवी संकर कश्याब और हम यहां सोचल डिस्नेशन का पालाइन करकर आते हैं मास्क लगा कर पढ़ाई करते हैं लाला उपाध्याय की रिपोर्ट